Hello friends, welcome to the channel Solution. आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एक और Modern method of extraction के बारे में, जो कि है ultrasound assisted extraction, जिसको sonication extraction भी कहा जाता है। इससे पहले के वीडियोस में हमने Modern method of extraction में हमने प्रेशराइज्ड लिक्विड extraction के बारे में बताया था, जिसको एसेलरेटेड सॉल्वेंट extraction भी कहा जाता है, और हमने सुपर क्रिटिकल फ्लूइड extraction के बारे में बताया। नेक्स्ट हमने माइक्रोवेव असिस्टेड extraction के बारे में भी बताया। तो इन सभी के वीडियोस आप हमारे Solution Pharmacy चैनल में जाके देख सकते हैं, या आप स्पेसिफिक जो हमने प्लेलिस्ट बनाया हुआ है बी Pharmacy फिफ्थ सेमेस्टर का और यूनिट वाइज भी जो प्लेलिस्ट बनाया है फार्माकोग्नोसी के लिए, उसमें भी जाके आप सारे वीडियोस को according to the P C I syllabus देख सकते हैं। और इन सब्जेक्ट के नोट्स के लिए, इसके अलावा अदर सब्जेक्ट के नोट्स प्लस एम सी क्यूज़ के लिए आप हमारे Solution Pharmacy ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं direct from the Play Store, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दिया गया है। तो आइए सबसे पहले जानते हैं Ultrasound assisted extraction होता क्या है। तो जैसा हमने आपको इससे पहले भी बताया था, Extraction मतलब क्या होता है। Extraction मीन्स किसी भी क्रूड ड्रग या प्लांट से, प्लांट के स्पेसिफिक पार्ट से जब हम डिजायर्ड केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स को जब हम सेपरेट करते हैं, उससे अलग किया जाता है बाय यूजिंग सॉल्वेंट, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, Extraction कहा जाता है। अब जब हम इस extraction process में जब हम अल्ट्रासाउंड यूज़ करते हैं, अल्ट्रासाउंड यहाँ पे लिखा हुआ अल्ट्रासाउंड असिस्टेड, असिस्टेड मतलब कि हेल्प, मतलब किसकी मदद से, हम अल्ट्रासाउंड की मदद से जब हम extraction process करते हैं, Extraction किया जाता है, तो उसी को Ultrasound assisted extraction कहा जाता है। तो हमने यहाँ पे ऑब्लिक करके sonication extraction भी लिखा है। तो सोनिकेशन क्या होता है? सोनिकेशन मतलब ये जो वर्ड है डिराइव किया गया है from the word sonic. Sonic क्या होता है? सोनिक मीन्स जो साउंड वेव से रिलेटेड होते हैं, तो उसको हम सोनिक बोलते हैं। तो सोनिकेशन क्या होता है? सोनिकेशन is the process जिसमें क्या किया जाता है, साउंड वेव्स की मदद से जो पार्टिकल्स होते हैं उसको एजिटेट किया जाता है, तो उसको हम सोनिकेशन बोलते हैं। तो sonication extraction क्या हुआ? मीन्स जब हम Extraction करते हैं बाय यूजिंग अल्ट्रासोनिक एनर्जी या अल्ट्रासाउंड वेव्स, तो उसी को sonication extraction कहा जाता है। तो हम Ultrasound assisted extraction को sonication extraction भी बोलते हैं। तो यहाँ पे हमने लिखा हुआ है Ultrasound assisted extraction को हमने यहाँ पे शॉर्ट में लिखा हुआ है U A E. तो ये क्या होता है Ultrasound assisted extraction में? इस extraction process, जैसा हमने आपको बताया था, इस extraction process में जो मैकेनिकल एनर्जी जनरेट होता है, मीन्स जब हम लिक्विड मीडियम में, सॉल्वेंट में जब हम अल्ट्रासाउंड वेव्स जब अप्लाई करते हैं, तो ये जो अल्ट्रासाउंड वेव्स है ये मैकेनिकल वाइब्रेशंस जनरेट करता है, या कह सकते हैं अल्ट्रासोनिक एनर्जी जो है वो मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होता है। और यही मैकेनिकल एनर्जी मीन्स जब अल्ट्रासाउंड वेव्स को अप्लाई किया जाता है to the sample, sample in the sense यहाँ पे सैम्पल मीन्स जो प्लांट मटेरियल का जो पाउडर जिससे हमको जिसका हमको Extraction करना है, तो उस पर जब अप्लाई करते हैं तो क्या करता है, जो extraction process है वो एसेलरेट होता है। तो इसी को अल्ट्रासोनिक असिस्टेड extraction कहा जाता है। तो यहाँ पे हमने लिखा हुआ है the application of the high frequency sound waves, मतलब जो अल्ट्रासाउंड होते हैं ये हाई फ्रिक्वेंसी साउंड वेव्स होते हैं और limited amount of the solvent, means जब हम सैंपल में लिमिटेड अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट जब ऐड किया जाता है और हाई फ्रिक्वेंसी अल्ट्रासोनिक वेव जो है जब अप्लाई करते हैं तो हम बहुत ही इफेक्टिव extraction होता है of the chemical compound of the desired chemicals which is present in the plant material, या कह सकते हैं सॉलिड मैट्रिक्स प्लांट मटेरियल के पाउडर पे जब अप्लाई किया जाता है। तो ये हो गया ultrasound assisted extraction. अब यहाँ पे जानते हैं कि अल्ट्रासाउंड बेसिकली होता क्या है। Ultrasound it is a type of sound waves, या कह सकते हैं मैकेनिकल वेव। साउंड वेव्स क्या होते हैं? Sound waves has a mechanical energy, इसी कारण से इसको हम मैकेनिकल वेव बोलते हैं। नॉर्मल साउंड वेव्स क्या होते हैं, मतलब कि जो हम ऑडिबल साउंड वेव्स की बात कर रहे हैं जिसको हम सुन सकते हैं, तो ये क्या होते हैं, ये जो साउंड वेव्स होते हैं इनका जो फ्रिक्वेंसी होता है ये हमारे ऑडिबल रेंज में होता है, इसी कारण से ये हमको सुनाई देते हैं, तो इसको हम ऑडिबल साउंड वेव्स बोलते हैं। बट ये जो अल्ट्रासाउंड वेव्स क्या होते हैं, अल्ट्रासाउंड वेव्स का जो फ्रिक्वेंसी रेंज होता है वो हमारे ऑडिबल रेंज से एबव होता है, means above twenty kilo hertz to ten giga hertz. इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है the ultrasound waves with the frequency range of twenty kilo hertz to ten giga hertz, जो कि हमारे ऑडिबल रेंज मीन्स जिस फ्रीक्वेंसी रेंज तक हम सुन सकते हैं उससे एबव फ्रीक्वेंसी रेंज होती है और अल्ट्रासाउंड की, इसी कारण से अल्ट्रासाउंड वेव्स को हम नहीं सुन सकते हैं और यही हाई फ्रीक्वेंसी साउंड वेव्स को यूज़ किया जाता है फॉर the extraction. तो साउंड वेव्स क्या होते हैं? Sound waves has a mechanical wave, means इसमें मैकेनिकल एनर्जी होती है, जिसकी वजह से क्या होते हैं, एक तरीके से साउंड वेव्स जो मैकेनिकल डिस्टर्बेंस क्रिएट करता है, जिससे क्या होता है, जिससे जो पार्टिकल्स होते हैं वो वाइब्रेट करते हैं, मैकेनिकल वाइब्रेशंस होते हैं, और ये वाइब्रेशंस जो हैं एक पार्टिकल से दूसरे पार्टिकल्स में ये ट्रैवल करता है। मीन्स साउंड वेव्स किस तरीके से ट्रैवल करते हैं, through the mechanical vibrations, means जो एनर्जी है वो ट्रांसफर होते हैं from one particle to another. इस तरीके से साउंड वेव ट्रेवल करते हैं in the form of wave. तो इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को साउंड वेव बोलते हैं। मैकेनिकल जो वाइब्रेशंस होते हैं ये जनरेट होने की वजह से क्या होता है, जो पार्टिकल्स होते हैं उसमें एजिटेशन होता है, और इसी बेसिक प्रिंसिपल को यहाँ पे अप्लाई किया गया है फॉर the extraction purpose. तो आइए इसके बाद नेक्स्ट जानते हैं principle of ultrasonic assisted extraction, means किस तरीके से अल्ट्रासाउंड वेव की मदद से extraction process होता है, इसका प्रिंसिपल। तो हमने यहाँ पे लिखा हुआ है अल्ट्रासोनिक एनर्जी, ये कह सकते हैं ultrasonic waves, ultrasound waves transfer energy to the sonicated solvent containing the solid particle. Means जब हम सॉल्वेंट सॉल्वेंट जिसमें हमने अभी क्या रखा हुआ है, सॉल्वेंट जिसमें हमने पाउडर्ड प्लांट मटेरियल कह सकते हैं, पाउडर्ड क्रूड ड्रग जिसका extraction करना है हमको, वो रखा हुआ है। तो जब हम इस सॉल्वेंट में जब अल्ट्रासाउंड वेव को जब अप्लाई किया जाता है तो उसका जो जो अल्ट्रासोनिक एनर्जी है वो ट्रांसफ़र होती है to the sonicated solvent. Means ultrasonic energy जो है मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होता है और जो सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स जो होते हैं, सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल्स वो एजिटेट होते हैं। जैसा हमने आपको बताया था सोनिकेशन मतलब कि साउंड वेव्स की वजह से जो पार्टिकल्स में एजिटेशन होता है तो उसी को सोनिकेशन बोलते हैं। तो अल्ट्रासाउंड वेव्स जब हम अप्लाई करते हैं तो उस जो अल्ट्रासोनिक जो इसकी एनर्जी है वो मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होता है, जिससे सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल्स एजिटेट होते हैं और मीन्स वाइब्रेट होते हैं, और इसी वाइब्रेशन की वजह से क्या क्रिएट होता है, कैविटेशन। अब ये कैविटेशन क्या होता है? Cavitation means generation of small vacuum bubbles और voids in the liquid medium. Means उस लिक्विड मीडियम में thousands of microscopic bubbles, means बहुत सारे माइक्रोस्कोपिक बबल्स मीन्स बुलबुले का फॉर्मेशन होता है उस लिक्विड मीडियम में। और ये जो थाउजेंड्स ऑफ जो माइक्रोस्कोपिक बबल का जो फॉर्मेशन हो रहा है, ये जो बबल जो है ग्रोथ होता है और फाइनली ये बबल्स जो हैं कि क्या होते हैं, इम्प्लोड होते हैं। Implode in the sense collapse हो जाते हैं। मीन्स बबल्स जो हैं जब फटते हैं at the solid sample, means means powder particles पे जब ये बबल्स जो हैं जब वो फटते हैं तो क्या होता है, resulting in the localized high temperature and pressure. Means ultrasound waves जब लिक्विड मीडियम में अप्लाई किया जाता है तो जो लिक्विड मीडियम के मॉलिक्यूल्स जो एजिटेट होते हैं, जिससे क्या होता है थाउजेंड्स ऑफ माइक्रोस्कोपिक बबल्स का फॉर्मेशन होता है। और ये जो बबल्स हैं जब उस सॉलिड पार्टिकल्स में मीन्स जो पाउडर प्लांट मटेरियल है जिसको जिसका हमको Extraction करना है उस पर जब वो इम्प्लोड होते हैं मीन्स जब फटते हैं एट the solid sample, तो उसी प्रोसेस को क्या कहा जाता है, उसी प्रोसेस को कैविटेशन कहा जाता है। तो इससे क्या होता है, जब ये बबल्स जो हैं सॉलिड सैंपल पे जब इम्प्लोड होते हैं, जब फटते हैं, तो उस उसी समय क्या होता है, हाई टेम्परेचर और प्रेशर क्रिएट होता है, जिससे क्या होगा, जिससे सेल पे मीन्स जो प्लांट सेल्स जिसमें हमको क्या करना है, जिससे इसके अंदर क्या है, जिसके अंदर जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है जिसको सेपरेट करना है, तो उस प्लांट सेल पे मैकेनिकल स्ट्रेस जनरेट होता है। और उस प्लांट सेल का जो सेल मेम्ब्रेन है, स्ट्रेस जनरेट होने से क्या होगा, थिनिंग होती है, सेल डिस्ट्रप्शन होता है, मीन्स सेल ब्रेक होता है, और सेल वॉल की जो परमिएबिलिटी है वो भी इंक्रीज होती है। तो इन सभी प्रोसेस से क्या होता है, इससे जो सॉल्वेंट माइग्रेशन होता है वो फैसिलिटेट होता है। मीन्स जिससे मतलब ये सारी चीज़ें जो हो रही है, सेल मेम्ब्रेन का थिनिंग और सेल वॉल का परमिएबिलिटी इंक्रीज होना, सेल ब्रेक होना, सेल डिसरप्ट होना, जिससे क्या होता है इजीली जो है सॉल्वेंट जो है सेल के अंदर माइग्रेट करता है और मास ट्रांसफ़र मतलब कि अंदर जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं जो कि उस सॉल्वेंट में सॉल्युबलाइज होते हैं वो सॉल्युबलाइज होके वो ट्रांसफ़र होते हैं और into the solvent, means Mass transfer and the solubility of the analyte in the solvents are improved by this process. और इस तरीके से ultrasound assisted extraction से extraction process जो है एनहांस होता है। मीन्स जो मेन ड्राइविंग फोर्स होता है for the ultrasound assisted extraction वो है कैविटेशन, जिसको हम एकॉस्टिक कैविटेशन बोलते हैं, क्योंकि ये कैविटेशन जनरेट होता है बाय the sound energy या कह सकते हैं साउंड वेव से। तो इसके प्रिंसिपल को और यहाँ पे अच्छे से समझते हैं, मीन्स किस तरीके से कैविटेशन का फॉर्मेशन होता है। तो जब हम लिक्विड मीडियम में अल्ट्रासाउंड वेव जब अप्लाई करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से ये वेव है। तो ये जो है आप अपर साइड जो देख रहे हैं, ये जो लाइन खींचा हुआ है, इसके जो अपर साइड है ये हाई प्रेशर रेंज है, है ना, positive side means high pressure range, और ये जो नीचे आप देख रहे हैं, नीचे जो वेव दिख रहा है ये लो प्रेशर रेंज है। तो इस तरीके से यहाँ पे क्या होता है, जब साउंड वेव्स जब अप्लाई किया जाता है टू the liquid medium तो क्या होता है, कंप्रेशन और रेयरफैक्शन जनरेट होता है। कंप्रेशन और रेयरफैक्शन मतलब कि compression means high pressure area generate होता है और रेयरफैक्शन मतलब कि लो प्रेशर एरिया जनरेट होता है। तो ये जो जब हाई इंटेंसिटी जब वेव अप्लाई करते हैं तो हाई प्रेशर रीजन में क्या होता है, हाई प्रेशर रीजन में आप देख रहे हो यहाँ पे कंप्रेशन और रेयरफैक्शन की वजह से बबल्स का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पे बबल्स फॉर्मेशन हो रहा है, तो हाई प्रेशर रीजन में कंप्रेशन होता है और low pressure means rarefaction में क्या होता है, एक्सपांशन होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बबल का फॉर्मेशन हो रहा है और यहाँ पे बबल जो है एक्सपांड हो रहा है इन the low pressure. ये देख आप देख सकते हैं ये लो प्रेशर रीजन है, तो लो प्रेशर रीजन में बबल्स का क्या हो रहा है, एक्सपांशन हो रहा है। और फिर उसके बाद इस तरीके से फिर हाई प्रेशर रीजन में again compression then expansion. Bubbles क्या होते हैं, बबल्स का इसी तरीके से कंप्रेशन और एक्सपांशन कह सकते हैं, कंप्रेशन और रेयरफैक्शन से क्या होते हैं, बबल्स जो है जब ये ट्रैवल करता है तो बबल्स क्या होते हैं, बबल्स का साइज जो है, बबल आप देख सकते हैं यहाँ पे बबल्स का साइज जो है कंप्रेशन और रेयरफैक्शन और बबल्स का साइज भी ग्रोथ होते जा रहा है। और जो बबल्स जो है वो उसकी साइज़ जो है काफ़ी बढ़ जाती है, मीन्स जब वो अनस्टेबल साइज़ में आ जाता है, सेचुरेशन लेवल पे आ जाता है, तो ये बबल्स जो है सॉलिड सैंपल पे इस तरीके से फट जाते हैं, इम्प्लोड हो जाते हैं। और जब ये इम्प्लोजन होता है तो उस सॉलिड सैंपल पे लोकलाइज्ड हाई टेम्परेचर और प्रेशर जनरेट होता है, जिससे सेल डिस्ट्रप्शन होता है। सेल ब्रेकेज की वजह से सेल वॉल की परमिएबिलिटी इंक्रीज होती है, जिससे इंट्रासेलुलर जो कंपाउंड्स हैं, मीन सेल के अंदर जो केमिकल कंपाउंड्स हैं जो डिजायरेबल जो कि उस सॉल्वेंट में घुलते हैं, उसकी सॉल्युबिलिटी एनहांस होती है, जिससे extraction process जो है इंप्रूव होता है। तो ये हो गया principle of ultrasound assisted extraction. तो ये जो ultrasound assisted extraction होते हैं तो इसके लिए बेसिकली दो टाइप के जो है सिस्टम होते हैं, इसके दो टाइप के इंस्ट्रूमेंट होते हैं, जिसको या कह सकते हैं डायरेक्ट सोनिकेशन मेथड बोला जाता है और दूसरा है इनडायरेक्ट सोनिकेशन मेथड। दो तरीके के सिस्टम अवेलेबल होते हैं for the ultrasound assisted extraction. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो पहला वाला दिख रहा है ये डायरेक्ट sonication extraction method है। इसमें क्या होता है, इसमें डायरेक्ट क्यों बोला गया है, क्योंकि यहाँ पे हम डायरेक्टली जो जो प्रोब है उसको डायरेक्टली किस में एंटर करते हैं, डायरेक्टली हम सैंपल में इसको डाला जाता है। इस यहाँ पे डायरेक्ट कांटेक्ट होता है बिटवीन the sonication probe और सैंपल। सैंपल मतलब कि जिस सॉल्वेंट में हमने जो सैंपल मटेरियल जिसका extraction करना है उसको हमने ऐड किया हुआ है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं डायरेक्ट कांटेक्ट है, यहाँ से इस तरीके से वेव जनरेट हो रहा है। उस वेव जनरेट होने की वजह से क्या होता है, उसका जो एनर्जी है वो ट्रांसफ़र होता है इनटू मैकेनिकल एनर्जी, जिसकी वजह से वाइब्रेशन जनरेट होते हैं, जिससे कैविटेशन होता है, मीन्स बबल्स का फॉर्मेशन होता है, थाउजेंड्स ऑफ माइक्रोस्कोपिक बबल्स बनते हैं जब वो ब्लोड होते हैं एट the solid sample, तो हाई टेम्परेचर और प्रेशर क्रिएट होने की वजह से ही जो सेल डिस्ट्रप्शन होता है, जिससे extraction process जो है एनहांस होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जिसके पार्ट्स हैं, ये आप देख सकते हैं यहाँ अल्ट्रासोनिक जनरेटर है जिसमें ट्रांसड्यूसर लगा हुआ होता है। ट्रांसड्यूसर क्या करता है, ट्रांसड्यूसर जो इलेक्ट्रिक सप्लाई हो रहा है उसमें जो इलेक्ट्रिक सिग्नल है उस electric signal means electric energy को वो ट्रांसफ़र करता है into ultrasonic energy means ultrasound waves में। और यही क्या होता है, इसी ट्रांसड्यूसर से जो अल्ट्रासोनिक वेव जो है यहाँ से एम्पलीफाई होते हैं इनटू the longitudinal vibrations, और ये जो वाइब्रेशंस जो है मीन्स वो जो है इस सोनोट्रोड के थ्रू यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो टिप है इस टिप के थ्रू यहाँ पे सैंपल में ट्रांसफ़र होता है। ये जो टिप है ये आइदर रिप्लेसेबल भी होता है, टाइटेनियम का बना हुआ होता है। ये जो डायरेक्ट सोनिकेशन मेथड है जिससे हम extraction करते हैं ये मोस्ट कॉमनली यूज्ड मेथड है, कॉमनली इसको यूज़ किया जाता है इस मेथड से extraction process के लिए। नेक्स्ट हम आते हैं इनडायरेक्ट सोनिकेशन मेथड। इनडायरेक्ट में क्या किया जाता है आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसा कि नाम है इनडायरेक्ट मीन्स यहाँ पे जो सोनोट्रोड है मीन्स जो प्रोब है वो डायरेक्टली जो है डायरेक्टली सैंपल में उसका कांटेक्ट नहीं है। सबसे पहले क्या हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे किस में कांटेक्ट है, इस लिक्विड मीडियम में, मतलब यहाँ पे जो एक बाथ बोलते हैं, इस इनडायरेक्ट सोनिकेशन मेथड में अल्ट्रासोनिक बाथ यूज़ किया जाता है। तो ये जो आप देख रहे हैं ये अल्ट्रासोनिक बाथ है जिसमें वाटर ऐड किया जाता है। तो उस वाटर के थ्रू, उस मीडियम के थ्रू जो है अल्ट्रासोनिक वेव जो है या अल्ट्रासोनिक एनर्जी जो है, जो वाइब्रेशंस जो है वो ट्रांसफ़र होते हैं इनटू the sample. ये जो आप देख रहे हैं इसमें सैम्पल है, सैम्पल के साथ इसमें सॉल्वेंट ऐड किया गया है और यहाँ पे इस लिक्विड मीडियम, इस वाटर के थ्रू इस सैंपल में एनर्जी जो है, अल्ट्रासाउंड वेव जो है, ये कह सकते हैं लॉन्गिट्यूडनल जो वाइब्रेशंस हैं वो ट्रांसफ़र होते हैं और इसी कारण से इसको इनडायरेक्ट सोनिकेशन मेथड कहा जाता है। तो अगेन यहाँ पे ये अल्ट्रासोनिक बाथ है, ये हॉर्न है जिसको हम प्रोब भी बोलते हैं, अल्ट्रासोनिक प्रोब। ये ट्रांसड्यूसर है to convert the electric energy into the mechanical energy, ये कह सकते हैं अल्ट्रासाउंड वेव में उसको कन्वर्ट करता है, वाइब्रेशंस जनरेट होते हैं जिससे, और ये आप जो है देख रहे हैं ये अल्ट्रासोनिक जनरेटर है। तो ये हो गया direct and indirect sonication method, किस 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 तरीके से अल्ट्रासोनिक असिस्टेड extraction किया जाता है।
तो ये हो गया ultrasonic assisted extraction. बेसिकली क्या होता है, इसका इंट्रोडक्टरी पार्ट, इसका प्रिंसिपल और किस टाइप के इंस्ट्रूमेंट यूज़ किए जाते हैं for the ultrasonic assisted extraction के लिए। जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता है अल्ट्रासोनिकेशन के लिए उसको हम सोनिकेटर बोलते हैं। तो जैसा हमने आपको बताया, इसके नेक्स्ट पार्ट में और डिटेल में हम बताएंगे इसके डिफरेंट टाइप्स के प्रिंसिपल, इसके थ्योरेटिकल पार्ट को, along with advantages, disadvantages and application of ultrasound assisted extraction. Thank you very much for watching this video.